कैसे हैं आप? मैं गौरव स्वागत करता हूं आप सबों का आपके इस चैनल AEPS के इस लाइव सेशन, जहां आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपके F10 का। ये आपका क्लास नंबर वन है। जो भी आप में से इक्कीस तेईस सत्र से बिलोंग करते हैं उनके लिए आज का ये सेशन है, और जो कि किसका है आपका, तो F10 का है। आज अपने इस क्लास में हम लोग समझेंगे पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण शास्त्र, जो कि आपके सीटेट के एग्जाम के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। जो आप सीटेट में ईवीएस पढ़िएगा ना, उसका सारा पेडागोजी आपका यहीं से निकलता है। जब आप आगे चल के सेकेंड ईयर में जाइएगा और आपको ईवीएस पढ़ना होगा सीटेट के अंदर में, तो वहाँ पे पंद्रह नंबर का रोल प्ले करता है आपका ये विषय। तो ध्यानपूर्वक हर एक पॉइंट को समझना है ताकि आपको अगले साल सीटेट में भी कोई दिक्कत ना हो, तमाम बातें समझ में आए। इसके लिए जल्द से जल्द अपना कीमती एक से दो सेकेंड का वक्त निकालकर अपने सभी दोस्तों मित्रों ग्रुप में शेयर कर दीजिए कि आपकी क्लास स्टार्ट हो गई है और वो लोग जल्द से जल्द ज्वाइन करेंगे और समझ पाएंगे इस सेशन को। और बताइए कैसे हैं आप सभी लोग? राधे राधे, राधे राधे जी, Seema Kumari, Dharmendra Nishan, Sitamarhi, good evening sir, good evening, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम सोनू अंसारी जी। और बताइए, मात्र तेईस लोग क्लास में ज्वाइन हुए हैं। देखिए अभी थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा है, घर में फंक्शन का माहौल है, इस वजह से आपकी कभी सीटेट की क्लास या फिर DELED की क्लास रेगुलर नहीं हो पा रही है। ठीक है, पंद्रह मई तक मैं आपको पहले भी कहा था कि पंद्रह मई तक मैं थोड़ा सा डिस्टर्ब रहूंगा, उसके बाद फिर आपका सारा कुछ क्या हो जाएगा, रेगुलर हो जाएगा। और अभी के टाइम में ऐसा है ना कि चारों तरफ से परेशानियां मुझे घेर रखा है। एक तो आपके घर के फंक्शन हो गए, दूसरा जो मैं इतने शौक से इतने अरमान से आप सभी लोगों के लिए TEACH EXTRA application बनवाया, तमाम काम किया, पर पता नहीं गूगल वाले की तरफ से क्या नया अपडेट आया है, अब वो एप्लीकेशन वर्क नहीं कर रहा है। खैर उस पर तो काम चल रही है, टीम पूरा काम कर रहा है, जिनके भी थ्रू वो एप्लीकेशन बन रहा है वो कंपनी पूरा उस पर काम कर रही है, पर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम, कुछ ना कुछ समस्या अभी मेरे जीवन में लगा हुआ है। पर उस सभी से साथ में आपकी क्लासेज हो, आपकी सिलेबस कंप्लीट करवाऊं, जितना मैंने आपको वादा किया सारा काम आपका होगा। बस अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिएगा, जो कि आपके आज के इस क्लास से पता नहीं चल रहा है। मात्र तीस लोग, सैंतीस लोग अभी क्लास में मौजूद हैं। मानते हैं कि अभी टाइम में, लेट टाइम में मैंने अपडेट दिया था TELEGRAM पे कि आपकी आज क्लास होगी, पर कम से कम आप लोग सौ के संख्या में जुड़िए हर एक क्लास में, इतना तो हम मान के चल ही सकते हैं ना। सर हम शेयर भी कर दिए हैं, लाइ-, लाइक भी करेंगे। अब काम किस्मत हो गया है र-, रमजान का, अब काम खत्म हो गया रमजान का। ओके जी, ओके जी सोनू जी, ठीक। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। जो लोग अभी कनेक्ट हो पाए अच्छी बात है, जो लोग नहीं कनेक्ट हो पाए हैं वो लोग भी आराम से कनेक्ट हो जाएंगे। देखिए आपके DELED में F10 में आपको पढ़ना है पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण शास्त्र।
जो कि आपके एग्जाम में, जो कि आपके DELED के एग्जाम में कितने नंबर का होता है, किसी को अगर आइडिया हो तो जल्दी से बताइए। आपके DELED के एग्जाम में पर्यावरण का शिक्षण शास्त्र कितने नंबर का होता है एग्जाम, किसी को अगर पता हो तो जल्दी से बताइए। आपके जितने भी विषय हैं तो सभी 35 नंबर के होते हैं और जो आपका ये F10 है, ठीक है, जो आपका ये F10 विषय है सो आपके एग्जाम में भी 35 नंबर के ही होते हैं। F10 भी आपका 35 नंबर का ही होता है। सर जी नमस्कार, नमस्कार। तो ये भी आपका कितने नंबर का होता है, 35 नंबर का होता है। इसमें भी आपके पांच प्रश्न जो होते हैं सो शॉर्ट वाले हो गए और एक प्रश्न आपके लॉन्ग वाले हो गए। उन तमाम प्रश्नों को बनाने के लिए सबसे पहले हमको समझना क्या होगा, तो आपके इकाई एक में पढ़ना है पर्यावरण अध्ययन की अवधारणा। इसका अर्थ हो गया आपका कंसेप्ट ऑफ इन्वायरमेंटल स्टडीज। अवधारणा को हम लोग क्या कहते हैं, कंसेप्ट कहते हैं। तो कंसेप्ट ऑफ इन्वायरमेंटल स्टडीज, जो भी सीबीएसई बोर्ड से बिलोंग करते हैं उनको भी समस्या ना हो इसलिए हम लोग डील करेंगे। जितना पॉइंट मुझे पता है मैं लिख ही दूंगा इंग्लिश में। देखिए, तो पर्यावरण अध्ययन कहने का अर्थ हो गया कि पर्यावरण का अर्थ ही क्या हुआ, तो परि प्लस आवरण। क्या हो गया अर्थ, परि प्लस आवरण। कहने का आपका अर्थ क्या हो गया, परि का मतलब हो गया चारों तरफ और आवरण मतलब हो गया ढका हुआ। इसका शाब्दिक अर्थ ये निकलता है कि हमारे चारों तरफ जितना भी चीज है, जिसको भी हम लोग देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, सभी किसका पार्ट है, पर्यावरण का पार्ट है, इन्वायरमेंट का पार्ट है। हमारे पूरे बॉडी का, पूरे नेचर का, स्वभाव का, भाषा का, हर एक चीज का डेवलपमेंट, अगर हम लोग यूं कहें कि हमारा होलिस्टिक डेवलपमेंट अर्थात हमारी सर्वांगीण विकास पर्यावरण का देन है, तो ये कहना गलत नहीं है कहीं से भी, ये कहना कहीं से भी गलत नहीं है। तो अगर आपके एग्जाम में आएगा कि पर्यावरण अध्ययन की अवधारणा से आपका क्या अभिप्राय है, आप क्या समझते हैं, तो आप लिखिएगा आराम से कि पर्यावरण अध्ययन का अर्थ होता है परि प्लस आवरण। हमारे चारों तरफ जितने भी चीज हैं, चाहे वो मूर्त हो चाहे वो अमूर्त हो, उन तमाम चीजों को हम लोग क्या कहेंगे, पर्यावरण अध्ययन का पाठ कहेंगे। अब आगे चल के हम लोग समझेंगे कि क्या इसकी प्रकृति होती है, कैसे क्या क्या इसका काम होता है, उन तमाम चीज को हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, समझेंगे। इसको हम लोग और कह सकते हैं कि अपने समाज के साथ जो भी अपना भौतिक घटक है, जो भी हमारा समाज हो गया, अपना भौतिक घटक हो गया, ये तमाम चीज भी क्या है आपका पर्यावरण का ही पार्ट है। और ये सब कुछ आपके आपके नोट्स में भी लिखे हुए हैं। अगर हम लोग इसके घटक के ऊपर में बात करेंगे, घटक कहने का अर्थ हो गया इसका फैक्टर। तो पहला हम लोग कह सकते हैं प्राकृतिक घटक, जैसे कि पेड़ पौधे, नदी, झरना, ये सब क्या हो गया आपका प्राकृतिक घटक हो गया। और दूसरा हम लोग क्या कह सकते हैं? सामाजिक घटक। जिस प्रकार से हमारे अंदर में सभ्यता आती है, संस्कृति आती है, बातचीत हो गया, भाषा हो गया, अपना व्यवहार हो गया, अपना चरित्र हो गया, ये तमाम चीज क्या हो गया आपका? सामाजिक घटक का पार्ट हो गया। और यही दो चीज से आपका पर्यावरण के विषय को आगे तोड़ा गया है। हम लोग अपने इस यूनिट में समझ पाएंगे कि कितने प्रकार के थीम को पढ़ना है और ये सारा कुछ आपके डायरेक्ट कनेक्टेड है सीटेट के एग्जाम से। तो इस चीज को आराम से हम लोग धीरे धीरे करके क्या करेंगे, समझेंगे। तो यहाँ तक सब लोग को क्लियर हुआ कि पर्यावरण का क्या अर्थ होता है, पर्यावरण में कितने घटक होते हैं, यहाँ तक क्लियर है तो जल्दी से चैट बॉक्स में यस लिखिए, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे अपने फर्स्ट पॉइंट की तरफ। Sir DElEd second year form कब भराएगा और एग्जाम कब होगा? आरती कुमारी जी कांटेक्ट कीजिए अपने कॉलेज के क्लर्क से। परी प्लस आवरण, बिल्कुल हमारे चारों तरफ का वातावरण को ही पर्यावरण कहते हैं। बहुत बढ़िया Anita Kumari ji, good evening, good evening. Mahiya Nazmi good night. तो बस गुड नाइट बोलने के लिए क्लास में आए हैं आप, ठीक। जल्दी से रिप्लाई कीजिएगा और आगे की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। अगर सब कुछ यहाँ तक क्लियर हो तो हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे, ठीक। एक आपके मनोवैज्ञानिक थे, उनका नाम था शायद आपका इंजीनियर जे रॉस। क्या नाम था? जे रॉस। ये कहते थे, इनका कहना था कि पर्यावरण क्या है, पर्यावरण एक बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करता है। इनको हम लोग कह सकते हैं ई जे रॉस या जे रोम भी कहते थे। मैं यहाँ पे रोम लिख दिया हूँ, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, ई जे रॉस। ये आपके एक मनोवैज्ञानिक थे और ये कहते थे कि पर्यावरण जो है सो एक बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। किनके द्वारा कहा गया था? तो ई जे रॉस के द्वारा कहा गया था। क्लियर? सर लाइक करें, धन्यवाद जी, लाइक कर दीजिए। क्लास में 84 लोग आ गए हैं, जल्दी से शेयर कीजिए, कम से कम शतक लगवाइए। सबसे पहला पॉइंट आपको पढ़ना है इसके अंतर्गत में, इसके प्रकृति एवं क्षेत्र। देखिए नेचर ऑफ एनवायरमेंटल स्टडीज, प्रकृति का अर्थ क्या हो गया, इसके प्रकृति पूछ रहा है, यानी कि क्या क्या इसका प्रकृति है और क्या इसका एरिया है। प्रकृति कहने का अर्थ हो गया इसका नेचर और क्षेत्र कहने का मतलब हो गया इसका एरिया, कहाँ पे क्या कैसे है। तो अगर हम लोग इसकी प्रकृति की बात करेंगे तो प्रकृति कहने का अर्थ हो गया कि वह घटक, प्रकृति कहने का अर्थ क्या हो गया कि वह घटक जो मानव जीवन से संबंधित है, ह्यूमन लाइफ से संबंधित है, वही इसका क्या कहलाएगा, प्रकृति कहलाएगा। ठीक, प्रकृति कहने का अर्थ हो गया कि इसके अंतर्गत में हमारे जीवन में क्या होते हैं, भौतिक चीज भी है और हमारे जीवन में क्या है, सामाजिक चीज भी है। ये दोनों चीज का जो आपका अंत अंतःकरण जो होगा एक दूसरे से क्या, ये दोनों आपस में कनेक्टेड हैं। तो जो हमारा जीवन है, चाहे वो फिजिकली या फिर आपका सोशली, ठीक है, यानी कि भौतिक हो या फिर सामाजिक हो, तो पूर्ण रूप से हम लोग के जीवन इसके ऊपर में डिपेंड करता है। तो ये प्रकृति हो गया कि जब हमारा पर्यावरण अध्ययन मानव के जीवन को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है, ये इसकी क्या हो गई, प्रकृति हो गई, नेचर हो गई। क्योंकि अगर मान लीजिए कि मैं आपसे पूछूँ कि आपका नेचर क्या है, तो आप अपने बारे में बताइएगा ना कि हम गुस्सा करते हैं, हम प्यार से बात करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। उसी प्रकार से आपके पर्यावरण अध्ययन का नेचर क्या है कि पर्यावरण अध्ययन जो होता है इसके अंतर्गत में भौतिक और सामाजिक, जो कि मानव जीवन को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष दोनों रूप से क्या करती है, प्रभावित करती है। इसका सबसे ज्यादा महत्व क्या होता है कि जब कोई मनुष्य, ठीक है, मान लीजिए कि इसकी प्रकृति के अंतर्गत में क्या आएगा कि जब कोई पर्यावरण में थोड़ा सा भी उथल पथल होता है, कहने का अर्थ हो गया कि देखते ही कि भूकंप वगैरह आ गया, सुनामी आ गया, तो जब भी पर्यावरण में कोई भी उथल पुथल होता है उससे क्या होता है, मानव जीवन पूरा अस्त व्यस्त हो जाता है। ये सब क्या हो गए, इसके प्रकृति हो गए। मैं लेट हो गई हूँ, कोई बात नहीं है, 93 लोग क्लास में आ चुके हैं, आप लोग शेयर कर नहीं रहे और लाइक तो कर ही नहीं रहे, मात्र 22 लोग लाइक किए हुए हैं। बताइए ऐसा क्या गुनाह हो गया आपके इस मित्र से? कल रात भर जगने के बाद भी आपकी मैथ की क्लास, फिर आपकी भी DELED की क्लास, शाम का क्लास छूट गया है क्योंकि मुझे नींद आ गया था और मैं सो गया था, उसके लिए मैं दिल से माफी चाहता हूँ। ठीक, फर्स्ट ईयर का है रिया सिन्हा जी, ये क्लास फर्स्ट ईयर का है। ठीक, अब हम लोग बात करेंगे इसके क्षेत्र के ऊपर में। तो क्षेत्र कहने का अर्थ हो गया इसका एरियाज। तो एरियाज में सबसे पहला पॉइंट अपना क्या हो जाएगा कि मानव और पर्यावरण के बीच में एक संबंध स्थापित करता है, ठीक, करना। उसके अलावा एक आप लोग बात सुने होइएगा कि जो अपना वनस्पति होता है या फिर आपका जीव जंतु होता है उसका सुरक्षा के बारे में अध्ययन करना, ये क्या हो गया, इसका क्षेत्र हो गया। या फिर जो भी अपना प्राकृतिक संपदा है उसके बारे में अध्ययन करना, ये भी इसका क्या हो गया, क्षेत्र हो गया। हमारे सामाजिक जितने भी सभ्यता संस्कृति है उसका अध्ययन करना, ये क्या हो गया, इसका क्षेत्र हो गया। जितने भी रासायनिक चीजें इसका अध्ययन करना अपना क्षेत्र हो गया। भौतिक चीजें इसका अध्ययन करना इसका क्षेत्र हो गया। जीव विज्ञान का पाठ हो गया, ये भी क्या हो गया, इसका क्षेत्र हो गया। ये तमाम चीज क्या हो गए, इसके क्षेत्र हो गए। क्लियर? जल्दी से रिप्लाई कीजिए यस और नो में, जल्दी से रिप्लाई कीजिएगा यस और नो में। तो इसके प्रकृति एवं क्षेत्र क्लियर हुए कि नहीं हुए? और ये तमाम चीज आपके नोट्स में पॉइंट बाय पॉइंट करके भी लिखे हुए हैं, चिंता करने की जरूरत नहीं है। जल्दी से बताइए, प्रकृति एवं क्षेत्र में कोई दिक्कत? फर्स्ट ईयर का एग्जाम कब होगा सर? रिया सिन्हा जी कांटेक्ट कीजिए अपने कॉलेज के क्लर्क से, नहीं तो बिहार बोर्ड के अध्यक्ष से, ठीक, क्योंकि ये बिहार है, यहाँ पे कोई भी चीज़ पहले से फिक्स नहीं होता है। ऐसे आपका जून जुलाई तक में हो जाना चाहिए।
धन्यवाद राहुल जायसवाल जी। ठीक, आगे देखिए अब क्या है इसका उद्देश्य एवं महत्व। तो जिस प्रकार से तमाम विषयों का अपना ऑब्जेक्टिव्स होता है, वही अपना क्या हो गया, इसका उद्देश्य हो गया, इसका इंपॉर्टेंस हो गया। तो पर्यावरण अध्ययन कहने का अर्थ हो गया कि पर्यावरण अध्ययन के माध्यम से ही हमें ये पता चलता है कि हमारे आसपास में क्या-क्या है, प्रकृति में हमारे चारों तरफ क्या-क्या चीजें हैं, क्या चीज हैं जिसको हमारे जीवन को प्रभावित करती है। उन तमाम चीज का अध्ययन करना, उन तमाम बातों को बच्चों के अंदर में विकसित कराना, इसका क्या है उद्देश्य है। हमें किस प्रकार से हमारे भौतिक संपदा का, हमारे वनस्पति का, ये तमाम चीजों का ध्यान रखना चाहिए। कैसे हम लोग इसकी सुरक्षा करेंगे, कैसे हम बच्चे को बताएँगे कि बाबू रे ये पेड़ है, बउआ रे ये पहाड़ है, ये नदी है, ये ऐसे है, वो ठंडा है, ये गर्म है, ऑक्सीजन ऐसे आया, कार्बन डाइऑक्साइड आया, ये तमाम चीजों का अध्ययन करवाना ही क्या हो गया, इसका उद्देश्य हो गया, महत्व हो गया कि बच्चा समझ सके कि हमारे लिए हमारा पर्यावरण कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगर पर्यावरण ना हो तो हमारा जीवन कैसा होगा, थोड़ा सोचिएगा। अगर हम सांसें न ले पाए, अगर हमें खाने के लिए भोजन न मिल पाए, किसान जो भी खेती करते हैं पर्यावरण का ही पार्ट है, जो हमारे अंदर सभ्यता संस्कृति है ये सब पर्यावरण का ही पार्ट है। अगर मैं आपको आप बोलकर बात कर रहा हूँ, ये भी हमारे पर्यावरण का ही पार्ट है कि मुझे ऐसा समाज मिला, ऐसा समुदाय मिला कि मैं आपको आप बोलने के लायक बना और मुझे समझ में आया कि आप क्यों बोलना चाहिए। ये तमाम चीज इसके क्या हो जाएँगे, उद्देश्य हो जाएँगे, महत्व हो जाएँगे। क्लियर है? जल्दी से रिप्लाई कीजिए। सर जी हमसे नाराज हैं क्या? प्रीति बनवाल जी हम क्यों नाराज रहेंगे आप सभी लोगों से। आरती कुमारी क्या हो गया, क्यों रो रही हैं? सर असाइनमेंट पर भी वीडियो बनाइए DELED 1st YEAR का। विशाल जी असाइनमेंट मेरा काम नहीं है, सॉरी। ठीक, तो उद्देश्य एवं महत्व में कोई दिक्कत? क्लास में 99 लोग आ चुके हैं, कम से कम एक दो लोग और शेयर कर दीजिएगा तो शतक लग जाएगा। बाद बाकी लाइक तो आप लोग करते नहीं है, पता नहीं क्यों नहीं लाइक करते हैं, क्या मुझसे दुश्मनी हो गई आप लोगों को, समझ में नहीं आता है, आप लोग लाइक करते ही नहीं है। सर आज बहुत दिन बाद क्लास कर रहा हूँ, कोई बात नहीं है एमडी रजा जी, मैं भी काफ़ी टाइम के बाद आज मैं आपके क्लास को ले रहा हूँ। लास्ट क्लास में लिया था शायद, अ, थर्सडे को आप लोगों का। ठीक, रिया सिंह सर मैं 6:30 में सीटेड क्लास के लिए वेट कर रही थी बट आप आ ही नहीं, बहुत अच्छा लगता है क्लास करना। मैडम थोड़ा सा घर में शादी का माहौल है, कल तिलक था, रात भर पूरा जगे हुए थे और शाम में जब फ्रेश वगैरह हुए तो मुझे बहुत ज़्यादा भयानक नींद आ गया, वरना मैं आपकी सीटेड की भी क्लास को लेता। फिर नींद खुला तो सोचे कि बैठ के क्या करे, तो आपके क्लास को ले लिए। फिर सुबह सुबह मुझे दरभंगा निकल जाना है, तो बहुत अभी उथल पुथल है जीवन में। सर मैं आपके सभी प्रीवियस वीडियो देखता हूँ, आपने बहुत अच्छे से समझाया है, धन्यवाद जी। ठीक, अब आगे बढ़े हम लोग।
सर जी आप बहुत आप बहुत क्या, नेहा रानी जी आगे बोलिए। अब देखिए अगला आपको पॉइंट पढ़ना है, राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 एवं बिहार पाठचर्या की रूपरेखा 2008 के संदर्भ में क्या, तो अपना पर्यावरण अध्ययन। कहने का अर्थ हो गया कि अपना एनसीएफ, अपना बीसीएफ पर्यावरण अध्ययन के बारे में क्या बोलता है, क्या सोचता है, कैसे क्या करना है। तो वही सिंपल सा बात है, हर जगह एनसीएफ बीसीएफ जब भी आपसे पूछेगा, आपके एग्जाम से पहले भी मैं आपको पांच ऐसा पॉइंट लिखवा दूंगा कि आपके 12 के 12 विषय में, आपके 12 के 12 विषय में जब भी आपसे एनसीएफ बीसीएफ पूछेगा तो अगर आपको ये पांच पॉइंट पता होगा, आपके माइंड में होगा, तो वो पांच पॉइंट आप हर एक विषय में डील कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कैसे, तो बच्चे को अपने परिवेश से जोड़ के पढ़ाना एनसीएफ के द्वारा कहा गया, और यही बात आपके बीसीएफ के द्वारा भी कहा गया है, जहां पे बच्चा अंतःक्रिया कर सके, सक्रिय हो, ठीक है, नन्हे वैज्ञानिक की तरह काम कर सके, बाहरी जीवन से जोड़कर पढ़ाना, ठीक, उनके दैनिक जीवन से जोड़कर पढ़ाना। क्या अगला हो जाएगा, बोझ मुक्त करके पढ़ाई करवाना, गतिविधि करवाना, ठीक। अगला क्या हो जाएगा अपना, बाल केंद्रित अपना शिक्षा होना चाहिए। ये तमाम चीज आपके एनसीएफ में आया और एनसीएफ भी अपने संदर्भ में यही कहता है कि पर्यावरण अध्ययन की पढ़ाई के लिए या पर्यावरण के अलावा आपके जितने भी विषय हो गए आपके DELED के लिए, उन तमाम विषयों को पढ़ाने के लिए, समझाने के लिए आपका एनसीएफ हो, आपका बीसीएफ हो, दोनों का नियम कानून एक ही है। भले ही सबका सिलेबस अलग होता है, पाठ्यक्रम अलग होता है, पर नियम कानून एक ही है कि बच्चे को बाहरी जीवन से जोड़कर पढ़ाना है, बच्चे को बोझ मुक्त करके पढ़ाना है, ज़्यादा से ज़्यादा गतिविधि करवाना है, उनको दैनिक जीवन से जोड़कर पढ़ाना है, शिक्षा अपना बाल केंद्रित होना चाहिए। यही तमाम पाँच छह पॉइंट जो होते हैं आपके हर जगह रिपीटेड मोड पे रहते हैं। अगला क्या होगा, कुछ अलग बातें, तो पर्यावरण को एक एकीकृत विषय के रूप में पढ़ाना चाहिए। अब ये अपना एकीकृत क्या है, इस चीज को हम लोग अभी आगे समझेंगे, चिंता नहीं कीजिएगा। तो पर्यावरण को एकीकृत करके पढ़ाना चाहिए, बच्चे को ऐसे उदाहरण देना चाहिए जहाँ पे बच्चे उस चीज को समझे और बच्चा को लगे कि भाई अपने घर ही के बात को सुन रहे हैं। ये जो अपना पर्यावरण अध्ययन है, इसमें आप देखिएगा class three, class four, class five, one two में नहीं होता है, class three, class four, class five, तीन ही क्लास में पढ़ना है ईवीएस को। और जब इस चीज को आप लोग पढ़ने बैठिएगा ना, तो आपको लगेगा कि आप अपने घर के बारे में ही पढ़ रहे हैं। अगर आपको इच्छा हो तो सीटेट के लिए मैं पढ़ाता हूँ ईवीएस को, तो आप लोग देखिएगा तमाम पॉइंट हमारे दैनिक जीवन से जुड़े हुए रहते हैं, जहां पर आपको ऐसा फील नहीं होगा कि आप कोई बाहर का चीज पढ़ रहे हैं। और सबसे लास्ट क्या हो जाता है कि जो भी अपना पर्यावरण का थीम है, इसके अंदर में छह थीम होते हैं और उन छह थीमों को हम लोग अभी आगे डिस्कस करेंगे। तो सभी थीम को आपस में कैसे कनेक्ट करके पढ़ाना है, ये एनसीएफ के द्वारा कहा गया है कि बच्चे को ज्यादा से ज्यादा गतिविधि करवाना है, बच्चे को ज्यादा से ज्यादा सक्रिय रखना है, बच्चे को बाहरी जीवन से जोड़कर पढ़ाना है। ऐसे ही मैं आपको पाँच छह पॉइंट लिखवा दूँगा और आपके एग्ज़ाम में किसी भी विषय में पूछे, चाहे एनसीएफ में पूछे, चाहे आपका बीसीएफ में पूछे, हर जगह उस पॉइंट को आप लोग क्या कर सकते हैं, डील कर सकते हैं। बस आपका बीसीएफ में क्या हो जाता है कि इकलौता आपका बिहार का रूपरेखा बनाया गया है। इकलौता ऐसा फ्रेमवर्क है जो कि बिहार के लिए बनाया गया है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमको पता है कि हम लोग की सभ्यता, संस्कृति और राज्य की अपेक्षा क्या है, अलग है। हमारी आर्थिक स्थिति और राज्य की अपेक्षा क्या है, कम है, कमज़ोर है। यहाँ पे शिक्षा बहुत कम जगह पे है, मैक्सिमम लोग अशिक्षित अभी भी हैं। उन तमाम चीज को ध्यान में रखते हुए कि बच्चा बाल मजदूरी न करे, बच्चा को बाल मजदूरी से हटाकर विद्यालय की तरफ़ लाना, इन तमाम चीजों को गतिविधि से जोड़ा जाए कि बच्चा को मजा आए, बच्चा जाए पढ़ने के लिए तो कहे वाह आए तो एकदम मजा आ गया दोस्त, कल भी स्कूल चलना है, ऐसा सोच बने। इस चीज को ध्यान में रखते हुए बिहार पाठचर्या रूपरेखा बनाया गया है, तभी इस चीज को हम लोग समझेंगे। और जितना पॉइंट मैं आपको लिखा दूँगा, चाहे पाँच पॉइंट हो चाहे वो आठ पॉइंट हो, इन तमाम पॉइंट को आप अपने DELED के फ़र्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों ईयर के जितने भी विषय हैं, टोटल आपके इक्कीस विषय होते हैं, उसमें आपका एग्ज़ाम होता है बीस विषय का, उन तमाम बीस विषयों में आप इस आठ पॉइंट को लिखिएगा, आपका एनसीएफ बीसीएफ में एक नंबर भी नहीं कटेगा। इस बात को आप ध्यान रख लीजिए। सर हम आपका काफी वीडियो ऑफलाइन देखते हैं, धन्यवाद गौतम कुमार जी। टन प्रणाली से मुक्त होना चाहिए, टन प्रणाली नहीं रटंत प्रणाली बोलते हैं उसको, रिमेम्बरिंग बोलते हैं जिया जी, टन नहीं होगा रटंत होगा, रटंत प्रणाली से मुक्त होना चाहिए। स्कूल के ज्ञान को बाहरी जीवन से जोड़ना, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया लाजवाब। वीरेंद्र कुमार कह रहे हैं यस सर, रटन प्रणाली से मुक्त शिक्षा होनी चाहिए, बिल्कुल आर्यन कुमार जी। सर प्लीज मेरा नाम लीजिए, धनंजय रजक, धनंजय रजक, धनंजय रजक, आपका नाम लेते लेते दिल में भी रजक रजक हो गया, ठीक है, खुश। सर एग्जाम एक ड्यूरेशन कितने आवर्स होते हैं? डिपेंड करता है आपका, अगर पचहत्तर नंबर का होगा तो तीन घंटे का होगा, बीच में एक घंटे का गैप और फिर उसके बाद सेकेंड सीटिंग में तीन घंटे का एग्जाम होता है। राहुल राजी, कोई बात नहीं सर, आप इंजॉय कीजिए, क्लास तो होती रहेगी। नहीं रिया सिंह जी, जैसे जैसे मुझे फुर्सत मिलेगा, आज फ्री थे आपकी क्लास ले लिए, कल रात में अगर फ्री रहेंगे तो कल भी आपका क्लास ले लेंगे, मंडे को भी ले लेंगे, तो आपकी सिलेबस भी आगे बढ़ती रहनी चाहिए। बस जब भी मैं आपके साथ में शेयर करूँ तो आप लोग कनेक्टेड हो जाए, जैसे अभी आप लोग कनेक्टेड है ना, कम से कम 108 लोग 110 लोग कनेक्टेड है। सर सौ पार, धन्यवाद रजा जी। दरभंगा आइएगा तो मिलिएगा सर, हम भी दरभंगा में ही रहते हैं। ठीक है, कल दरभंगा हम पहुंचते हैं तो आप लोग को मैसेज ड्रॉप कर देंगे, जो भी लोग चाहेंगे मिलना आइए स्टेशन पे मिलते हैं, चाय पानी नाश्ता करते हैं, गर्मी का मौसम है, गन्ने का जूस पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक नहीं पियेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अपने पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट है आपका पर्यावरण अध्ययन एकीकृत रूप में एकीकृत उपागम। कहने का अर्थ हो गया, आपके एग्जाम में पूछेगा आपसे कि पर्यावरण अध्ययन एक एकीकृत विषय है, कैसे व्याख्या करें। इसका अर्थ यही होता है। देखिए, एकीकृत का अर्थ होता है कि जब दो चार चीज को आपस में मिला दिया जाए, जब दो चार चीज को आपस में मिला दिया जाए तो ऐसा चीज ही क्या कहलाता है, एकीकृत कहलाता है। ठीक है, एकीकरण कर देना, एक साथ जोड़ देना। अभी सुनते हुए कि बहुत सारा बैंक एक दूसरे में मर्ज हो गया तो क्या हो रहा है, एकीकरण हो रहा है। तो एकीकृत मतलब कि पर्यावरण अध्ययन एक एकीकृत विषय है, कैसे व्याख्या करें, इसको समझने के लिए सबसे पहली बात है कि आपका जो पर्यावरण अध्ययन है इसमें दो चीज की पढ़ाई होती है। इसमें आपका दो चीज का पढ़ाई होता है। एक होता है आपका सामाजिक शास्त्र, जिसको बोलते हैं सोशल स्टडीज, सोशल साइंस कहते हैं, ठीक, पहला पार्ट। और दूसरा पार्ट होता है आपका सामाजिक विज्ञान। दूसरा पार्ट होता है आपका सामाजिक विज्ञान। कहने का अर्थ क्या हो गया आपका सामाजिक विज्ञान, कहने का अर्थ हो गया आपका साइंस, ठीक, सोशल, ठीक है, अपना सामाजिक शास्त्र का पाठ हो गया, सामाजिक विज्ञान का पाठ हो गया, यानी कि जो अपने आसपास में, सिंपल इसको साइंस से कनेक्टेड मत कीजिएगा, सिर्फ विज्ञान से कनेक्टेड मत कीजिएगा, पर विज्ञान की बेसिक क्रियाएं हम लोग ईवीएस के अंतर्गत ही पढ़ते हैं। अब इस दो चीज को आपस में कनेक्ट करके पढ़ाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आपको हम बता रहे हैं, बच्चे को पढ़ाया जाएगा प्रदूषण के बारे में। अब जो अपना प्रदूषण के बारे में हम लोग पढ़ेंगे तो क्या ये विज्ञान से कनेक्टेड है कि नहीं है? यस और नो में रिप्लाई कीजिए। जब हम लोग प्रदूषण के बारे में पढ़ाएँगे तो क्या ये आपका विज्ञान से कनेक्टेड है? यस और नो में रिप्लाई कीजिएगा। बच्चे को पढ़ाया जाता है परिवार किस रूप का होता है, परिवार कैसा होता है, क्या ये अपने सामाजिक संदर्भ से कनेक्टेड है? यस और नो में रिप्लाई कीजिए। बच्चे को अपने वातावरण के बारे में बताया जाता है कि कहाँ का वातावरण कैसा है, कौन सा वातावरण में कैसा है, कहाँ पे कैसे घर होते हैं, कैसे पशु पक्षी होते हैं, कैसे बच्चे स्कूल जाते हैं, मैदानी इलाका क्या होता है, बर्फीला इलाका क्या होता है, जल क्या है, गतिविधि करवाना, ये तमाम चीज आपका सामाजिक शास्त्र और सामाजिक विज्ञान से कनेक्टेड है। ऐसा इसलिए है कि आगे चल के बच्चा जब क्लास सिक्स में जाए और उसको अलग से साइंस पढ़ना पड़े, उसको अलग से सोशल साइंस पढ़ना पड़े, जहां पे तीन तीन सेक्शन हो जाते हैं आपके, फिजिक्स हो जाएंगे, केमिस्ट्री हो जाएंगे, बायोलॉजी हो जाएंगे, ठीक है, फिर आगे बढ़िएगा तो और कुछ में टूट जाता है, फिर आपका हिस्ट्री हो गया, सिविक्स हो गया, ज्योग्राफी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया। तो उस बच्चा को उस चीज को पढ़ने में समस्या ना हो, बच्चा को लगे कि मेरे लिए फैमिलियर चीज है, इसलिए आपका इन्वायरमेंटल स्टडीज है ताकि बच्चा अपने जीवन से जुड़े हुए तमाम बेसिक चीज को समझ सके, आइडियाज हो कि भाई अपना जल क्या है, अपना प्रदूषण क्या है, परिवार कैसे होते हैं, थोड़ा बहुत इतिहास का ज्ञान, कहीं कहीं के लोगों के बारे में जानना, तो बचपन से ही शुरुआत होती है, तभी जाकर हमारा संज्ञान वर्क कर पाएगा और हम लोग सिक्स क्लास में जाएंगे तो इन तमाम चीजों को समझ पाएंगे। इसलिए कहा गया है कि पर्यावरण अध्ययन अपना एक एकीकरण विषय है, क्योंकि इसके अंतर्गत हम लोग सामाजिक शास्त्र, सामाजिक विज्ञान तमाम चीजों का अध्ययन करते हैं और समझते हैं कि चीजें कैसी बनती है, ठीक, यात्रा कैसे करना है, ये तमाम चीज थीम में बांटा हुआ है। और जब हम लोग इसके थीम को देखेंगे तब जाकर हम लोग समझेंगे कि आखिर ऐसा हम लोग क्यों कहते हैं, क्यों एकीकरण विषय कहते हैं। तो यहाँ तक सब कुछ क्लियर हो तो क्या मैं अपने थीम की तरफ बढ़ सकता हूँ? जल्दी से रिप्लाई कीजिएगा। काफी अच्छे से समझाते हैं सर, धन्यवाद जी। अगर समझ में आ रहा है तो बहुत बहुत धन्यवाद, नहीं आ रहा है तो बताइएगा कहाँ पे क्या समस्या है, हम समझाने की कोशिश करेंगे। सर आप मेरा इंग्लिश का क्लास सही से नहीं हो पाया, ये शायद लग रहा है कुछ ज़्यादा ही जूम हो गया, एक मिनट, और नीचे में रिमोट था और क्लिक हो गया मुझसे और शायद कुछ ज़्यादा ही जूम हो गया, सॉरी, एक मिनट इंतजार कीजिएगा बस। हाथ से क्लिक हो गया था। सब लाइक कीजिए, धन्यवाद। 118 लोग क्लास में आए हैं और मात्र लाइक किए हुए हैं 22 लोग। सर बहुत जूम हो गया, हाँ हाँ, नीचे ये रिमोट रखा रहता है ना तो इस पर क्लिक हो गया था और जूम बहुत ज़्यादा हो गया था, उसके लिए हम माफ़ी चाहेंगे। ठीक है, चलिए, काफ़ी अच्छे से टाइपिंग मिस्टेक था सर, रटंत प्रणाली ही होता है। ओके जी, अब हमेशा याद रहेगा एनसीए। बहुत बढ़िया सिमरन कुमारी जी। ठीक, आगे बढ़े हम लोग, जल्दी से रिप्लाई कर दीजिएगा, आगे बढ़े, जल्दी से रिप्लाई कर दीजिएगा। अगला आपका पॉइंट है पर्यावरण प्रकरण, यानी कि आपका थीम। ठीक, अब देखिए इस चीज को पढ़ने के लिए, समझने के लिए जो आपका अभी प्रीवियस पॉइंट था कि पर्यावरण अध्ययन एक आपका एकीकरण विषय है कैसे, तो उसको समझने के लिए आपको पता होना चाहिए आपको थीम के बारे में। फॉर एग्जाम्पल क्या है आपका, सबसे पहला आपका इसके अंतर्गत में आ जाएगा परिवार एवं मित्र। क्या आ जाएगा? परिवार एवं मित्र। ठीक, अब देखिए जो पर्यावरण, पर्यावरण के अंतर्गत में सबसे पहला थीम क्या आ गया आपका, पर्यावरण, परिवार एवं मित्र। अब इसको याद रखने के लिए जो आपका छह गो थीम है ना, कैसे उसको याद रखना उसका ट्रिक अभी आपको हम बता देंगे, बस आप क्लास को कंटिन्यू आराम से देखते रहिए। सर इंग्लिश का क्लास फिर से पढ़ाइएगा। राजन रजक जी, हम कब, मैंने तो इंग्लिश पढ़ा दिया यूट्यूब पे, अब जो भी क्लास चल रही है आपकी पर्सनल चल रही है राजन रजक जी। ठीक, आगे बढ़िए, पहले इस पॉइंट सबको समझिए, फिर हम लोग आते हैं दूसरे बात की तरफ। इसके बाद आपका क्या आ जाता है, तो अपना चला आएगा भोजन, फूड, फिर आपका चला आएगा जल, ठीक है, भोजन, जल, आवास।
यात्रा, ठीक, आवास, यात्रा। इसके बाद आपका चीजें कैसे बनाते हैं, हम चीजें कैसे बनाते हैं या फिर चीजें कैसे बनता है, ठीक है। ये आपके होते हैं छह गो थीम। अब ये थीम का अर्थ क्या है इसको समझिए। देखिए फॉर एग्जाम्पल आपका परिवार एवं मित्र, ये आपका सोशल साइंस से कनेक्टेड है। भोजन आपका साइंस से आ गया, जल आपका साइंस आ गया, फिर सोशल का पाठ आ गया, फिर यात्रा, फिर चीजें कैसे बनाते हैं। इसको माइंड में रखने के लिए इस प्रकार से आपका बनाया गया है class three, class four, class five. ये पर्यावरण अध्ययन का पूरा सिलेबस आपके इसी छह गो थीम पे रहता है। और इसको याद करने के लिए अब हम लोग को याद करना पड़ेगा किसको, तो टुट्टू को। किसको याद करना पड़ेगा? टुट्टू को। बेचारा टुट्टू अभी तक नहीं आया था, चलिए टुट्टू हम बना दिए। ड्राइंग तो आपको पता ही है कि मेरा भगवान <laughs> भरोसे है, फिर भी हम टुट्टू यहाँ पे बना दिए। अपना टुट्टू बन गया बउआ, ठीक है। अब हम लोग क्या किए, टुट्टू को याद कर लिए। कौन है अब ये बेचारा, इसका नाम है टुट्टू। अब बताइए जब टुट्टू का जन्म होगा तो टुट्टू के पापा मम्मी होंगे, तो जन्म कहाँ हुआ, तो परिवार में हुआ। अब जब परिवार में जन्म होगा तो टुट्टू का छोटा मोटा भाई, बड़ा भाई, आसपास का भाई, वो क्या हो गए, उसके मित्र हो गए। अब जब बच्चा का जन्म होगा तो टुट्टू कहाँ रहने जाएगा, तो पहला थीम हो गया अपना परिवार एवं मित्र, ठीक, फैमिली एंड फ्रेंड्स। अब जब बेचारा टुट्टू का जन्म होगा तो रहेगा कहाँ, घर में, उसी को क्या बोलते हैं, हाउस, यानी कि आवास। अब टुट्टू का तो जन्म हो गया, घर भी मिल गया, पप्पा मम्मी भी मिल गए। अब बेचारा बहुत दिन के बाद, ऊपर से नौ महीना के बाद अपना आया था, तो उसको भूख लगा हुआ था। अब उसको क्या चाहिए, तब उसको चाहिए भोजन, ठीक। टुट्टू को क्या मिल गया, अब अपना भोजन मिल गया। तो थर्ड थीम क्या हो गया, अपना भोजन। अब जब बेचारा खा लिया टुट्टू, तो चौथा थीम में अपना क्या चलाएगा, खाने का हम लोग क्या करते हैं, पीने का काम। तो चौथा थीम क्या हो गया, अपना जल, ठीक। अब इतना ना खा लिया, इतना ना पी लिया कि उसका पेट हो गया पूरा भारी। अब कहा कि बिना टहलले हमको कोई उपाय नहीं है। अब क्या करेगा बेचारा, टहलने जाएगा, यानी कि पांचवा नंबर हो गया यात्रा। अब जब वो यात्रा करने गया तो देखा कि आसपास का दोस्त महिम सब यात्रा भी कर रहा है, मन है तो आइसक्रीम भी खा रहा है, मन है तो कुछ खरीद के भी खा रहा है। अब उसके लिए देखा कि भाई हम कैसे क्या करें, वरना तो हम बेरोजगारे रह जाएँगे, पैसा होना चाहिए ना। तो लास्ट थीम क्या हो गया कि हम चीजें कैसे बनाते हैं, हम चीजें कैसे बनाते हैं, ये हमारे रोजगार से जुड़ा हुआ चीज होता है। अब बताइए, क्या अब आपको कभी थीम याद करना पड़ेगा? जब भी आपसे पर्यावरण का थीम पूछे या फिर इसके एक अलग वर्ड है प्रकरण, ये पूछे, तो आप सिंपल आंख बंद करके किसको याद कीजिएगा, तो हमारे सभी के प्यारे बाबू किसको, टुट्टू बाबू को याद कर लीजिएगा, आपको थीम में कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगा। हाय टुट्टू, कैसे हो? बढ़िया है। सुबह श्रीवास्तव जी आप लोगों का Tuttu. Family and friends, food, water, shelter, travel, thing we make do, बहुत बढ़िया सर, हम लाइक।